दोस्तो फ्लीज आप अनकेडमी लगनेगे डाउनलोड कर लीजे अनकेडमी में आपको शारे विश्यों की वीडियो मिल जाते हैं हमारे वीडियो भी आपको अनकेडमी पे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्सन में आपको यह link दीया हुआ है जहां पे आप चाके हमें follow कर सकते हैं हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू अजय साहू ओनलाइन क्लाशस मेरा नाम विवेक सिंग राठोर है एंड मैंने कल के लेक्चर में आपको 36 गड़ की हिस्ट्री स्टार्ट की थी ठीक है तो अगर इंडियन हिस्ट्री से कंपैर करके देखें तो यह पढ़ना बहुत आसान हो जाता है तो अगर इंडियन हिस्ट्री आपको थोड़ा बड़ा रिवाइस है तो बहुत और बेनिफीशल होगा तो हम आगे बढ़ता है तो इसके बाद जैसे की स्टोन एज खतम हुआ था उसके बाद फिर जो नेक्स्ट हम इंडियन हिस्ट्री में भी देखते हैं वह है इंडियन स्वेली सिविलाइशन इंडियन स्वेली सिविलाइशन अगर इसका एरा देखें जो इंडियन हिस्ट्री से मिलता है वह है 2350 BC से 1500 BC यह एरा ऐसा था जिसमें हमने बहुत सारे इंडियन हिस्ट्री में देखा जाये तो इंडिया में जिसे राजिस्थान से हमको बनवाली मिला है जगा है गुजरात में लोधल है यहां से हमको बहुत सारे एविदेंस मिले हैं और मुहन जदौरा और हरप्पा था तो इसको हरप्पन प्रण से विलाइशन भी कहा जाता है और यह चाहत्र गड़ के हिस्ट्री से के पॉइंट विसे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्यों क्योंकि यहां पर चाहत्र गड़ के उसमें देखा जाये तो यहां पर हमको कोई एविदेंस मिलानी है तो हम इस एरा की स्टडी नहीं नहीं करेंगे क्योंकि यहां पर हमको कोई एविदेंस मिला नहीं है फिर नेक्स्ट अगर हम आएं तो वह होसा है वैदिक एरा यह वैदिक एरा का जो पिरियेट था वह इसके बाद से स्टार्ट होता है 1500 बीसी से 1000 बीसी और 1000 बीसी से 600 600 बीसी यह दो पार्ट में डिवाइड ऑर वाद है इसने बहुत सार हमारे वेदों के रशना हुई है तो अगर हम देखें तो यहां पर इस एरा में रिगवेद सिर्ट जो की रशना हुई है और यहां पर बहुत सारे ऐसे ग्रंथ हैं जो कि जिसे पहले वेदों में ही अगर दिखा जाए तो साम वेध है अथर वेध है यजूर वेध है अब उपनिशत है और ब्राहिन स्क्रिप्टर स्क्रिप्टर्स हैं तो इतने सारे ग्रंथ इस ताइम पर लिखे गए थे अगर आप यह वाला एडिया देखें यह वाला एडिया फिफ्टी हंडड़ पीसी से बन थाउजन पीसी तो इस एरिया में हमको तो एस सच कोई एविडेंस यहां से नहीं मिले है क्यों क्योंकि रिग्वेद में रिग्वेद में जो डिस्क्रिप्टर्स है वह है जमु कश्मीर के मुंज माउंटेन मुंज माउंटेन से बिंध्यांचल बिंध्यांचल जो माउंटेन है माउंटेन उसके नौर्थ तक ही उसमें डिस्क्रिप्टर्स है तो अगर कोई भी जो एविडेंस हमको मिल रहे है वो अगर यहां से यहां तक ही मिल रहे है तो डेफिनेटली बात है कि उसके बात का उसमें कोई डिस्क्र तो इस वज़े से भी हम यह वाला एरिया है वैदिक एरा उसको हम स्टडी नहीं करते हैं उसके बाद जो नेक्स्ट एरा है जिसको लेटर वैदिक एरा होते हैं जिसमें बहुत सारे स्क्रिप्चर्स और लिखे गया है यहां पर हमको हलका खुलका कुछ जानकारी नुलता है क्यों कि यहां पर कुछ जैसे कि कौशित की कोशित की यह ब्रामिन स्क्रिप्चर है इसमें हमको कुछ जानकारी मिले क्या जनकारी मिले कि इसमें को दिन्धियान्चल के बारे में जानकारी मिले की से स्क्रिप्चर में हमको लग बख्ड reverse के बारे में जानकारी मिलती है तो तो हम वैधिं ऐरा में यह देखते हैं कि पहले जो रिग्वेद बिडि कह राथ उसमें हमको कोई जानकारी चच्छजग्र की नहीं बिलती है लेकिन इस जो पीड़ है उसमें एक कौशित्की ब्राह्मिन जिक्रिप्चर कोशित्गी ने यह डिस्क्रिप्चर था कि विंध्यांचल परवत है और वहां पे नर्मदा नदी बेहती है जो रेवा नदी के उसमें डिस्क्रिप्शन था और शत्पत ब्रांशिंस कर्चन ने भी रिवार्स के बारे में डिस्क्रिप्शन था अब हम लोग इंडस्क्रिप्श विलाईशत पढ़ लिए वैदिक एरा पढ़ लिए अब नेक्स्ट एरा में आते हैं जो कि कुछ थोड़ा सा इसको हम लोग कंपैर करके पढ़ेंगे यह आपका रामायन एरा और महाभारत एरा तो आप सभी लगभग बच्पन से रामायन औ होगे तो यह आसानी होगी हम लोग पढ़ लेना है कि इसको दो खाग में हम लोग कंपैर करके पढ़ते हैं कि रामायन और महाभारत तो आप लोग यह हलका होगा अगर पता होगा कि रामायन काल में छत्यस गड़ को किस नाम से जाना जाता था उसका वो नाम है साउथ कोशल ठीक है हिंदी में उसको दक्षड कोशल बोला जाता है और महाभारत में 36 गड़ को क्या बोलते थे वो था प्राक कोशल अब इसके अगर थोड़ी सी रामायन की हम लोग डिटेल में जाते हैं तो आप लोग सब जानते होंगे कि रामायन गड़ी आप आप जोगिया अजया जिनकी बेटी थी वो ते भानुमंथ और प्रदेश सी यह पुत्र नाम से रखा गया था यह कोशल के नाम से नाम से रखागया था और कौशल के दो पार्ट थे नौर्थ कोशल और साउट तो अपना जो प्रॉपर्टी था वो उनके राम पे कर दिये और कोशलिया के जो हजबें थे दश्रत वो फाइनली ऑफिशली इस प्रॉपर्डी के लगभर मालिक हुए और फिर राम भगवान आए तो अगर देखा जाए तो राम भगवान की जो माता थी कोशलिया वो निहाल ही साउथ कोशल ज्यानिक शत्रिसग्रव को कहा जाता है और यही आप लोग कोई भीती रिवाज़ों में भी देखते होंगे कि जो मामा है वो अपने भांजे का पैर छुते हैं क्योंकि वो समझते हैं कि उनके जो भांजे वो राम भगवान के रूप में है यह इसक चौदा साल में से लगबग दस साल वो शत्रिसग्रव यानि की साउथ कोशल में बितायते हैं और उसी समय एक जो हमारा बस्तर पर अधिया था उसको हम डंड कारणिया कहा जाता था डंड कारणिया क्योंकि यहां पे डंडप राक्षस रहता था और हमको बहुत सारे कुछ कुछ एविदेंस मिले हैं जो कि यह प्रूफ करते हैं कि राम एंड पिरेट में भी 36 गड़ का एक्जिस्टेंस था और यहां पर रामभवान आये थे तो कुछ एविदेंस हम देखें तो एविदेंस अगर अपन मैप से देखें तो जल्दी याद हो जाता है तो मैप से अ यह है चल्द्रिश्गण का एरिया कि यहां पे अब हम लोग डिस्ट्रिक्ट वाइस नहीं बाठते हैं डारेक्ट हम लोग डिविजन में ही देख लिता है कि कहां कहां पर क्या क्या मिले है तो अगर यह अगर यहां से उनका रामपतगमन है तो यहां से सबसे पहले अगर नीचा यह सर्गूजा किए यहां पर हमको कुछ कुछ चीजिंग आजह से रामगर की पहाडी सीता है लग्ष्मन similar ये सब कुछ-कुछ ऐसा जगह है जो लग्ष्मन सीता के नाम से ही यहां पर देवर्ड की भाड़ी उसको वहां पर फोकलोर है कि वह वही किश्किंधा परवत है जो जहां पर बाली और सिवग्रीव जी मिलेते हों फिर यहां पर है सीता पुंड है सीता पुंड और हाती हो यह सब एरिया रामायण और से अब कोई क्वेश्चिन है कि इन में से कौन से ओप्शन में विचर और फॉलिंग और तो हम इस अब तो टी कि उसके बाद अगर तोड़ा से नीचे को एक बिलासपुर डिवीजन यह खरोद यह मा जाता है कि खरओ खर्दूषण का एंपाइर और यहां पर यहीं खरोद है और उसके नीचे यहां पर शिवरी नारायंड उसके बार आपन नीचे हैं यह एरिया है तुर तुरियागा तूर्थ तूर्थ्या में वार्मिकी जी आश्रम है और दूसरा लव उसके बाद थुड़ा नीचे आते हैं तो यह है सिभावा सिभावापरवत में श्रिंगी पर द्दीर शी का आश्रम माना जाता है और यह माना जाता है वहीं rush पर आपको पता है कि ये वFil्लेर तो आपको पता है कि ये और यहां पर है कुतुम सर्थ की खूफा निसाइक कि अंदर पूजा करते हैं वहां पर लाइम स्टोन के एक शिव जी की मूर्ती भी पाई गई है तो यह इतने जो जगह हैं यहां से हमको कुछ न कुछ ऐसे एविडेंस मुले हैं जो रामाया काल के हमको यार दिलाती है उसके बाद अगर आपन महाभारत एदा У कि य exec इसको उस समय वनिपूनना मणिपूर नाम से जाने अजह उगया इए आपrée लिखा just एक सिरपुर और एक है खलारी से Nursingal Pokemon कि सिर्पूर की सिर्पूर उस टामके बिस श्रीपूर हुआ करता था जो बप्र होँएं था मतलब इ।μεおい एर जो यहांकी राजदाणी थी i we तोम झेव ऑबो ऑर्जुन से विवाब की थी अरुबी और अनके पुत्र था वह बप्रुत हैं जो कि बाद में जो खल वातिका है जो लक्षागरी अपन महाभारत में सुनते हैं वह लक्षागरी में खल वातिका के नाम से था उसके बाद यह चार हो गया और यहां पर जाजीर चापव में एक गुंजी करते जगह है ठीक है यह रिशब्तिर्थ का आश्रम था रिशब्तिर्थ आश्रम गुंजी है उसके बाद अब यह लगभग एडिया महाभारत की एक दो तीन चार पांच पांच एविडेंस है जो यहां से हमको मिले हैं और रामयाय्याट से इतने सारे जगह हैं जहां से हमको जए है इत्यान को अब बाद पेरियों सब्सक्राइण के जिए मा जन पकिरियों सब्धिक्रिक्र रेहां हो?" तो महाजनपद पीरेट से हमको सिर्फ बहुत सारी चीजे हैं कि महाजनपद में अगर इंडियन हिस्ट्री में देखा जाए तो सोला सोला महाजनपद में बटा हुआ था पूरा एडिया उसमें कुछ-कुछ जैसे यह लिस्ट आप इंडियन हिस्ट्री में देख सकते हैं विससे कुछ-कुछ अगर बताना चाहूं तो अंग था मगद था है मगद था और हमको जो इंपॉर्टेंट है जो हमको याद रखना है वो है चेदीजगड़ यह वी एक जनपद था सोला जनपद में से तो एक या नाम याद रखेगा डॉक्टर हीरा लाग डॉक्टर हीरालाग इनका कहना था कि जो चैरिस और बाद में बोलते बोलते कंवार्ट हो और पल्लग को बन गया शलक्ष्यों का कि इनके दूब बोला गया था है कि ऐसा हुआ है और दूसरा थे जीवी पहलगर कि जीवी पहलगर का कहना था कि जो मगध जो गटाव वहाँ पर एक राजש फे जरासंड उनका वह बहुत कुरूर थे और उनसे डर के उनके आतम से बहर होके 36 फैमिली यहां पे माइग्रेट होगी और यहां पे अपना घर बसाई जो की बना 36 घर और वही बाद में बना 36 गड़ तो यह तो नाम करण के उपर हो गया उसके बाद अगर आपन देखें तो इसी महाजन तो यह माना जाता है कि गौतम बुद्ध उस टाएंग पे 36 घर कहां आए तो यह कैसे पदाचला कि गौतम बुद्ध शत्यूद्ध और सिर्पूर आए थे तो कोई ना काहीं ना कहीं यह लिखा होगा तभी पदा चला होगा तो यह कहां पे लिखा है वो हम देखते हैं तो तो एक बॉद्धिस्ट का स्क्रिप्चर है जिसको बोलते हैं अफदान शतक अफदान शतक में यह लिखा हुआ है यह डिस्क्रिप्शन है कि गौतम बुद्ध यहां पर आया थे और दूसरा कारण यूं सैंग जो कि ट्राइव्लर थे चाइना के वह आया थे अमयाए यह एक रशना की funeral से जिसको बोलते हैं में स्चाल कि विदी स्वार और उनका और ऊस्ते कॉंशन ये चिप्रिप्शन की कि किTo पीम के नम से किए और यह औरấu और कुछ और भी जिसे अगर चोटे पॉइंट देखा जा तो एक है अंगुत्तर निकाय यह बॉद्धिस्ट स्क्रिप्चर है और एक है आपका भगवती सुट्र भगवती सुट्र यह है जैन स्क्रिप्चर यह दोनों में लग लग मिलता है कि कौशल एक जनपद था उस समय है और कौशल की दो पार्ट थे एक था नौर्थ और एक था साउट और यह साउथ हमारा वाला चट्रिफ गण वाला फूर्शन है और इसकी जो राजणी है इसकी कैपिटल थी श्रावस्ति यही है कि अगर इंद्सीं कुछ कुश्चन स लगाते हैं तो यह फेवरेट क्वे से जादा अपना सर्मन कहां दिये हैं कहां वो ज्यादा रुके हैं अपने लास-लास में तो वो श्रावस्ति एरिया है तो फाइनली हम आज इस सेशन में क्या कंप्रीट किया हम इस सेशन में हम इंडर्स वैदी सिविलाइशन को देखे कि हम यहां के कोई एविदेंस मिलता न ली उसके बाद हम रामायाइट पिरियेड में गए और रामायाइट सेशन के बाद कुछ जब हम कंपार किया तो हमको कुछ-बाद महाभारत में भी अंको पता चले जो महा भारत कार्स से रिलेटेडन है, उसके बाद हम महाजनपद पिरेड में जो 600 BC के आस्पास है तो उसमें हमको कुछ जो डिस्क्रिप्शन है कुछ स्क्रिप्चर से उन से हमको पता चला कि कही न कहीं कुछ न कुछ रिलेट था हमारा और हम नेमिंग ऑफ छत्यसगर भी देख लिए कि डॉक्टर घ्यालाल थे और जीवी पहलगर थे वह अपने अपने तरीके से इसका जो नाम करन हुए चत्यसवियों का वह बताए और फाइनली हम यहां पर आज खतम करते हैं उसके बाद जो नेक्स्ट जो सेशन रहेगा उसमें हम लोग मौरे पिरेड के आगे बढ़ेंगे ठीक है फिर दीरे-दीर